आयोधिया के श्री राम मंदिर में आज आम लोगों के दर्शन के लिए भक्तों की भारी भीडू मुरी राम काज संपन हो गया है लेकिन सियासत कम होने के नाम ही नहीं ले रही है राम लला की प्रार प्रतिष्ठा के बाद AIMIM प्रमुक अस्दुदीन ओवैसी ने बड़ा बयान दिया है उनका ये बयान काफी विवादत है ओवैसी ने सोशल मीडिया पर एक वीडियो अपलोड किया इस वीडियो में वो कहते हुए नजर आए कि 6 दिसंबर के दिन को जो लोग भूल जाने को कहते है मैं उनसे कहना चाहता हूँ कि तुम तुम्हारे बाप या मा की मौत को भूल सकते हूँ क्या और ऐसा पहली बार नहीं है जब अस्दुदीन ओवैसी ने विवादत बयान दिया है लेकिन कल जब प्रारपतिष्टा होती है उस मौके पर ये भड़काने वाला बयान अस्दुदीन ओवैसी ने दिया है कोई 6 डिसमबर की बात नहीं करता कोई जी बी पंद की बात नहीं करता कोई डिसेस की बात नहीं करता और जब आप इन तमाम सियासी जमाथों ठेव पूछेंगे क्यों नहीं बात करें तो पोलतें अरे भूल जाओना भाई तुम लोग मैं लोगों से पूछ रहा है तुम्हारी बात की मौत को भूल सकते क्या तुम तुम्हारी मा की मौत को भूल सकते क्या आप एक सिस्टेमेटिक तरीखे से इस मस्जिद को छीन लिए और कई इशूस पैदा हो गए और दर केरल के मुख्य मंत्री पिन्वराई विजर ने इशारों इशारों में पी एम मोधी पर तंस कस दिया है उन्होंने वेकाय कि राम मंदिर की प्राण प्रतिष्टा के कारक्रम में हिस्सा लेने से इंकार इसलिए किया क्योंकि हमें सम्मिदान की धर्म निर्पेक्षिता के लिए प्रतिवद्धता दिखानी चाहिए बड़ी ख़बर आपको बतादे पस्च मंगाल की मुख्य मंत्री ममता बनर जी ने आयोध्या में राम मंदि की प्रान प्रतिष्टा को लेकर बीजेपी पर हमला बोला है ममता बनर जी नियोध्या मिलने के बावजूद आयोध्या नहीं गई इसके बजाए उन्होंने कोलकता में सर्वधर में रैली निकाली जिसमें उन्होंने बीजबी को महिला विरोधी पार्टी कह दिया ममता बनर्जी ने हमला बोलते हुए कहा कि बीजबी सर्फ भगवान राम की बात करती है लेकिन देवी सीता को भूल जाती है ममता ने आगे कहा कि वो निर्दोशों के शवों पर बने पूजास्थल को कैसे स्विकार कर सकती है एसे पहले ममता बनर्जी के भतीजी और टीमसी नेता भिशेग बनर्जी ने भी यही बयान दिया था तो एक तरफ तो तमाम नेता विवादिक बयान दे रहे और वही दूसरी तरफ राम मंदिर पर सियासत करने बालों पर बीजेपी ने जवाब दिया है बीजेपी नेता साक्षी माराज ने एका है कि कार सेवकों पर चली गोलियों को भुलाया नहीं जा सकता है हेमंद बिश्वा सर्मा ने ये कहा कि भारत राम राज्यों के साथ साथ विश्वत गुरू भी बनेगा कर सकती है